हेलो, मेरा नाम चंद्रहास है, Study Smart में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे Static gk से एक वीडियो जिसमें मैं आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और उनके Headquarters कहाँ पे हैं इस बारे में डिटेल से बताऊंगा। तो इस तरह के जो वीडियोस हैं Static gk के, ये आप सारे कवर करते रहिए, क्योंकि इन सभी वीडियोस से लगभग आपको एक से दो नंबर के क्वेश्चन हर एक एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो आपको अगर स्टैटिक वीडियो के सारे वीडियोस देखने हैं तो यहाँ पे मैं नीचे लिंक दूंगा जिस पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। लेकिन अगर आप मोबाइल पे हैं आपको नहीं दिखेगा यहाँ पे, तो यहाँ कॉर्नर पे लिंक मिल जाएगा जिस पे क्लिक करके आप ये सारे Static gk के वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिसे हम शॉर्ट में IMF के नाम से भी जानते हैं। तो IMF का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वो है वॉशिंगटन डीसी में, जो कि यूएसए की राजधानी भी है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की, वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर होता है। और इस इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से एक क्वेश्चन आपका और बन के आता है, वो क्या है कि इसका हेड कौन है, एमडी कौन है, तो वो कौन है, क्रिस्टीन लेगार्ड। तो ये इसकी क्या है, एमडी हैं। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं हेड से भी, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर एक ऑर्गेनाइजेशन के हेड के बारे में आपको पता होना चाहिए। जहाँ जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं मैंने वहाँ पे इनको सम्मिलित कर रखा है, और जहाँ पे आपको पूछा जाना ही नहीं है तो उसको मैंने छोड़ रखा है, तो आपको भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, वर्ल्ड बैंक। तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका भी हेडक्वार्टर सेम ही है, वॉशिंगटन डीसी में और यूएसए में जो कि पड़ता है। इसके प्रेसिडेंट कौन है? तो इसके प्रेसिडेंट है जिम योंग किम, इसके प्रेसिडेंट है, जिनकी फोटो यहाँ पे नीचे आपको देखने को मिल रही है। अब इसको याद कैसे रखा जा सकता है, तो आप आसानी से याद रख सकते हैं इससे कि जो भी आपके लोन देने वाले, जो भी आपके ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो आपको लोन देती हैं, जो पूरे दुनिया भर में सहायता उपलब्ध कराती हैं पैसे से रिलेटेड, उन सब का हेडक्वार्टर कहाँ पे पड़ता है? अमेरिका में। और अमेरिका में कहाँ पे? वॉशिंगटन डीसी में। अमेरिका में हेडक्वार्टर्स की अगर बात की जाए तो केवल दो ही शहर हैं, एक तो वॉशिंगटन डीसी है और दूसरा क्या है, न्यूयॉर्क है। दो ही शहर होने हैं। तो जो भी आपके मुद्रा से रिलेटेड है उनका हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में है। ओके, बस इतने आपको याद रखना है, बाकी एग्जाम में आएगा तो आप आसानी से इसे कर लेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, यूएनओ भी कहते हैं या शॉर्ट में से यूएन भी हम कहते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके हेड कौन है, सेक्रेटरी जनरल कौन है? बान की मून इसके क्या है, सेक्रेटरी जनरल है या हेड कह लीजिए, इस ऑर्गेनाइजेशन के हेड हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन आता है Headquarter से लेकर के, तो एक आप समझ के रखें अमेरिका में केवल दो ही जगह हैं, वॉशिंगटन डीसी जहाँ पे केवल पैसे से रिलेटेड सारे ऑर्गेनाइजेशन है, उसको छोड़ करके जो भी सब कुछ है वो सारा का सारा कहाँ पे है, न्यूयॉर्क में पड़ता है। जैसे यूएन का ये Headquarters हो गया, ये कहाँ पे है, न्यूयॉर्क में है। और देखते हैं क्या है, एक है United Nations Population Fund UNFPA, वो भी कहाँ पे है आपका, न्यूयॉर्क में पड़ता है। Okay, United Nations Population Fund ये कहाँ पे है, न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट देखिए क्या क्या है, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड। जितने भी आपके फंड हैं देखिए सारे के सारे कहाँ पे पड़ रहे हैं, न्यूयॉर्क में पड़ रहे हैं। इसे शॉर्ट में आप ऐसे भी याद रख सकते हैं क्या कि जितने भी आपके पैसे से रिलेटेड हैं सारे के सारे अमेरिका में ही आपके पड़ते हैं, और दो संस्थाएं आपकी वॉशिंगटन डीसी में हैं, बाकी सारी की सारी कहाँ पे हैं, न्यूयॉर्क में हैं। तो ऐसे बहुत ज़्यादा एकदम रफली दिमाग में थोड़ा सा आइडिया भी रहेगा तो आप लगभग एग्जाम में कर ही लेंगे। तो यूनिसेफ की फुल फॉर्म क्या है ये भी आपसे पूछा जा सकता है, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड, ये इसकी क्या है, फुल फॉर्म है, और इसका मुख्यालय कहाँ पे है, न्यूयॉर्क में है। अब इनके हेड कौन है, एमडी कौन है, प्रेसिडेंट कौन है, ये सारी चीज़ें पूछी नहीं जाती हैं, तो आप भी फालतू में पढ़िएगा नहीं। हाँ, अगर आप बैंक की तैयारी के अलावा और कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन बैंक वगैरह में तो नहीं पूछा जाता है, बशर्ते कि उस समय उससे रिलेटेड कोई खास न्यूज ना हुई हो। नेक्स्ट पढ़ते हैं क्या है, United Nations Conference on Trade and Development, जिसे हम क्या पढ़ते हैं यूएनसीटीएडी, या हिंदी में अंकटाड भी इसे लिखा हुआ कई जगह आप पे आप देखते होंगे। तो अंकटाड पूछे तो इसका फुल फॉर्म आप बता सकते हैं, United Nations Conference on Trade and Development, ये इसका क्या है, फुल फॉर्म है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, वो हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। ध्यान रखिए एसएससी में इससे रिलेटेड हर बार लगभग क्वेश्चन पूछा ही जाता है, अंकटाड का मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है, ठीक है। तो बैंक वगैरह में पूछे जा सकते हैं, तो फुल फॉर्म और मुख्यालय दोनों ही आप ध्यान से इसका देखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, International Labour Organization. International Labour Organization कहाँ पे है, वो भी कहाँ पे है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में। देखिए जिनेवा स्विट्जरलैंड में लगभग, अगर मैं रफली ऐसे आइडिया लूँ तो लगभग आठ प्रमुख ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर आपके जिनेवा स्विट्जरलैंड में ही पड़ते हैं। तो कुछ तो हैं जिनको आप इस तरीके से याद रख सकते हैं, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, अंकटाड, ये सब कहाँ पे हैं, जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट देखिए क्या है, International Committee on the Red Cross, की रेड क्रॉस की इंटरनेशनल कमेटी का मुख्यालय कहाँ पे है, जिनेवा में ही इसका भी मुख्यालय पड़ता है। रेड क्रॉस क्या है, आपने देखा होगा जहाँ भी कहीं युद्ध होता है या कोई समस्या होती है, भीषण कहीं बाढ़ आई है, सुनामी आई है, तो ऐसी जगहों पे जो मेडिकल फैसिलिटी होती है उसके लिए आपने देखा होगा एम्बुलेंस बनी होती है, प्लस का साइन बना होता है रेड कलर का, ठीक है। तो वो कौन होते हैं, रेड क्रॉस वाले ही होते हैं। ये आपकी क्या है, एक नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या हुआ, एक एनजीओ है समझ लीजिए, और एनपीओ भी है। एनपीओ का मतलब क्या होता है, नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन, मतलब कोई प्रॉफिट का काम नहीं करती, कमाने का काम नहीं करती है, ये सेवा के लिए काम करती है। और इस एनजीओ के बारे में खासियत ये है कि पूरी दुनिया के लगभग मिलियन इसके पास वॉलंटियर्स हैं, मतलब सत्तानवे मिलियन वॉलंटियर्स हैं। एक मिलियन में कितना होता है? एक मिलियन बराबर होता है, अगर हम बात करें तो दस लाख, तो दस लाख क्या होता है एक मिलियन, और इसके पास सत्तानवे मिलियन वॉलंटियर्स हैं जो पूरी दुनिया भर में काम करते रहते हैं। जैसे इस समय की बात करें तो जो भी आपके युद्धग्रस्त देश हैं, जैसे अफ्रीका के देश हो गए, आपके सीरिया वगैरह हो गए, वहाँ पे ये सारे काम अभी तक चल ही रहे हैं, तो इनका काम हमेशा चलता रहता है। तो इसका भी मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है? जिनेवा में पड़ता है। देखिए रेड क्रॉस के बारे में थोड़ी सी एक्स्ट्रा जानकारी इसलिए दी है क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछ भी लेता है कि आपको दे देगा international committee on the red cross जिसकी बैठक हुई जिनेवा में, स्विट्जरलैंड में, बताइए ये है क्या। तो अगर आपको पता नहीं है कि ये एक एनजीओ है जो कि ऐसे लोगों की सेवा करने का काम करती है मेडिकल से रिलेटेड, तो आप बता नहीं सकते हैं क्योंकि नाम तो सबने सुना होता है, काम बहुत कम ही लोग जानते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, वर्ल्ड हेल्थ Organization WHO, इस नाम से तो सभी लोग परिचित ही होंगे। इसका भी मुख्यालय कहाँ पे है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में पड़ता है। तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में तीन मुख्यालय आप ऐसे समझ सकते हैं। एक तो आपका क्या है, अंकटाड है, ठीक है, ऐसे समझ सकते हैं। दूसरा क्या है, ILO international labour organisation, और नेक्स्ट क्या है, रेड क्रॉस से आप याद कर सकते हैं, बहुत आसान है। ये तीनों आपके कहाँ पे पढ़ते हैं? जिनेवा में पढ़ते हैं। उसके बाद जो भी डब्ल्यू से शुरू होगा और ओ पे खत्म होगा लगभग, उन सभी के मुख्यालय आपके कहाँ पे पड़ेंगे? जिनेवा में पड़ेंगे। जैसे क्या है, वर्ल्ड हेल्थ Organization, डब्ल्यू से शुरू ओ पे खत्म, तो इसका भी मुख्यालय कहाँ पे है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। WHO के बारे में आप सब लोग जानते ही होंगे, तो बहुत ज़्यादा इस पर मैं फोकस नहीं करता हूँ। World Economic Forum, World Economic Forum का भी मुख्यालय कहाँ पे है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो ये जो आपके वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम्स हो गए या जितने भी आपके वर्ल्ड से और वर्ल्ड से शुरू होंगे ऑर्गेनाइजेशन पे खत्म है, सबके मुख्यालय जिनेवा में है। अब इसको याद रखना अगर आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो रहा होगा तो कुछ नहीं करेंगे आप, एग्जाम से पहले, एग्जाम से एक दिन पहले इस वीडियो को आप दो से तीन बार देख लीजिएगा, बस रिवाइज करने के लिए दो से तीन बार देख लीजिएगा, आपको लगभग 95% चीज़ें एकदम दिमाग में बैठी रहेंगी। उनके मुख्यालय कहाँ पे हैं वो सारी चीज़ें दिमाग में बैठी रहेंगी। एग्जाम में तो ऑप्शन भी मिलता है, आप आसानी से उसको छांट के सही आंसर ही लगा के आएंगे। नेक्स्ट देखिए क्या है, World Meteorological Organization. World Meteorological Organization भी कहाँ पे है? जिनेवा में है। डब्ल्यू से शुरू है आपका, ओ पे खत्म है। तो मेटेरियोलॉजिकल Organization का मतलब क्या हुआ, जो भी वातावरण से संबंधित है, जो एटमॉस्फेयर संबंधित अध्ययन होता है, समझ लीजिए एक तरह का जैसे मौसम विज्ञान है, उससे रिलेटेड जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कहाँ पे है? जिनेवा में पड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, World Intellectual Property Organization. World Intellectual Property Organization कहाँ पे है? जिनेवा में पड़ता है, इसका भी मुख्यालय। वही बात है, डब्ल्यू से शुरू है, ओ पे खत्म है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, वर्ल्ड ट्रेड Organization, ये भी कहाँ पे है आपका? जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड में।
नेक्स्ट देखते हैं क्या है। अब ये आपका आ जाता है United Nations Industrial Development Organization. तो यूएनआईडीओ इसकी शॉर्ट फॉर्म होती है, United Nations Industrial Development Organization. इसका मुख्यालय कहाँ पे है? वो है वियना। और ये क्या लिखा हुआ है? ऑस्ट्रिया लिखा हुआ है। ऑस्ट्रेलिया से इसे कंफ्यूज मत करिएगा, ये क्या लिखा हुआ है? ऑस्ट्रिया लिखा हुआ है। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? वियना में पड़ता है। ओके, तो ऐसे आप इसको याद रखेंगे कि जो भी आपके डेवलपमेंट से, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से रिलेटेड चीज़ें हैं वो आपकी वियना में पड़ती हैं, या जो भी ऊर्जा से रिलेटेड चीज़ें हैं उनका सबका मुख्यालय कहाँ पे है? वियना में ही है। नेक्स्ट देखिए क्या है, जैसे इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी, देखिए मैंने अभी बात की थी ऊर्जा से रिलेटेड, एटॉमिक एनर्जी का जो मुख्यालय है वो कहाँ पे है? वियना ऑस्ट्रे-, ऑस्ट्रिया में पड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, Organisation of Petroleum Exporting Country, जिसे शॉर्ट में ओपेक नाम से भी जाना जाता है, इसका मुख्यालय भी कहाँ पे है? वियना में है। मैंने आपको बताया ना कि जो भी आपकी ऊर्जा से रिलेटेड है, एनर्जी से रिलेटेड मुख्यालय हैं, वो सारे के सारे कहाँ पे हैं? वियना ऑस्ट्रिया में पड़ते हैं। तो ऐसे आप इसे याद रख सकते हैं, शॉर्टकट हो सकता है आपके लिए, या आपके पास अगर कोई और शॉर्टकट है आप जैसे आप बनाना चाहें इसे बना सकते हैं। यहाँ पे इस वीडियो में आपको सारे ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट इसलिए मैंने दे रखी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है, United Nations Education Scientific and Cultural Organization. सबसे पहली बात तो ये इसको शॉर्ट में यूनेस्को कहते हैं। इसकी फुल फॉर्म आपको पूरी पता होनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है, आपको पूरा दे देगा, एक चीज़ आपको मिसिंग दे देगा, ई से, एस से, सी से, कुछ भी, और आपको फिल करना रहेगा, ठीक है। या तो आपको यूनेस्को दे देगा और पूछ लेगा मुख्यालय, तो आसानी से आप बता सकते हैं कहाँ पे है वो, पेरिस में, फ्रांस में जो कि पड़ता है, फ्रांस की राजधानी। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं कि ये पेरिस में है, लेकिन इसकी फुल फॉर्म भी आप इसको याद रखिएगा क्या है, United Nations Education Scientific and Cultural Organization, ये शॉर्ट में हम यूनेस्को कहते हैं, ठीक है। तो जो भी आपके भाईचारा बढ़ाने वाली चीज़ें हैं या कल्चर को बढ़ाने वाली चीज़ें हैं, वो सारी की सारी आपकी कहाँ पे पड़ेंगी, पेरिस में ही पड़ेंगी। ऐसे आप इसको याद रख सकते हैं कि भाईचारा बढ़ाना हो या आपके कल्चर को इम्प्रूव करना हो, ये सारी चीज़ें आपकी कहाँ पे पड़ेंगी, पेरिस में ही पड़ेंगी। तो ऐसे आप याद रखेंगे तो आपको याद रहेगा। जैसे क्या है देखिए, Organisation for Economic Cooperation and Development, देखिए कॉपरेशन से आप भाईचारा या सहयोग की बात याद रख सकते हैं कि जो ऑर्गेनाइजेशन क्या है, इकोनॉमिक कॉपरेशन और डेवलपमेंट का है, जिसे हम OECD कहते हैं, वो कहाँ पड़ता है आपका, पेरिस में पड़ता है। पेरिस जो कि कहाँ पे है, फ्रांस में है। तो ऐसे आप याद रखिएगा। तो आप देखेंगे तो यहाँ पे मैंने सब बांट करके रखा हुआ है, न्यूयॉर्क का अलग से है, वॉशिंगटन का अलग से है, जिनेवा का अलग से है, पेरिस का अलग से है, ताकि आपको याद रखने में आसानी हो, उनके बंचेस बना के आप आसानी से याद रख सकते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं क्या है, एमनेस्टी इंटरनेशनल। एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है? तो वो है आपका लंदन में। लंदन कहाँ? यूके, यूनाइटेड किंगडम। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल के बारे में एक तो ये क्वेश्चन बहुत पॉपुलर है, आता है कि इसका मुख्यालय कहाँ, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, कई सारे एग्जाम्स में आता है। दूसरी बात ये भी आता है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल है क्या, किसके लिए काम करती है, तो ये सारी चीज़ें भी आपको इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता होनी चाहिए। ये क्या है? ये भी आपकी एक एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है एक तरह की, और ये काम क्या करती है? ह्यूमन राइट्स के लिए काम करती है, ठीक है, मतलब मानवाधिकार के लिए काम करती है और ग्लोबली काम करती है, किसी एक देश में काम नहीं करती है, पूरे विश्व में लगभग ये काम करती है एमनेस्टी इंटरनेशनल। और जहां भी मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है, हनन हो रहा है, उसके खिलाफ लड़ने का ये काम एमनेस्टी इंटरनेशनल करती है। अगर इसके बारे में थोड़ी और डिटेल में दे दूं तो इसके भी लगभग सात मिलियन मेंबर्स हैं, एमनेस्टी इंटरनेशनल के मेंबर्स हैं यहाँ पे सात मिलियन। और बात की जाए तो उन्नीस सौ सतहत्तर में जहाँ तक शायद मुझे याद है, इसको नोबेल पीस प्राइज भी मिला हुआ है। कब? नाइनटीन सेवेंटी सेवन में, ठीक है। आपको पता होगा नोबेल पुरस्कार कितने ख्याति प्राप्त होते हैं, तो शांति पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तर में एमनेस्टी इंटरनेशनल को मिला हुआ है नोबेल पुरस्कार। तो ये सारी चीज़ें जो एक्स्ट्रा में है मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको लगे कि याद रखना है तो याद रख सकते हैं, नहीं लगे तो कोई बात नहीं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं international maritime organisation. International maritime organisation का मुख्यालय कहाँ पे होता है? लंदन यूके में इसका मुख्यालय पड़ता है, जिसे शॉर्ट में हम आईएमओ भी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस। ये तो आप आसानी से समझ सकते हैं, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस, इसका मुख्यालय कहाँ पे होगा? लंदन में ही होगा। कॉमनवेल्थ नेशन का मतलब क्या होता है? वो सारे देश जो कभी ना कभी ब्रिटिश के अंडर में थे, मतलब ब्रिटिश शासन के कंट्रोल में थे, तो उन सभी देशों को कॉमनवेल्थ नेशंस कहा जाता है। उसमें भारत भी आपका सम्मिलित होता है और उसी के तहत एक आपके गेम भी होते हैं, कॉमनवेल्थ गेम भी आपके होते हैं। तो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस कहाँ पे होगा आप आसानी से अब याद रख सकते हैं कहाँ पे होगा, लंदन यूके में इसका मुख्यालय होगा। नेक्स्ट बात करते हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ठीक है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई सारे एग्जाम में आता है। इसे हम क्या कहते हैं कि विश्व की न्यायालय भी कह सकते हैं। तो ये कहाँ पे आपका पड़ता है? द हेग में पड़ता है, जो कि नीदरलैंड में है। नीदरलैंड आपका देश है, द हेग में इसका मुख्यालय है। तो अगर आपको कोई भी इंटरनेशनल डिस्प्यूट के जो भी मुद्दे होते हैं वो सुलझाने होते हैं तो आप यहीं पे अपने मुकदमे फाइल करते हैं। मतलब ये पर्सनल तो नहीं हो सकता है, देशों के बीच में जो जो भी चीज़ें होती हैं वो सारा होता है। तो यहाँ पे ये सारे काम होते हैं द हेग में, जो कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं the organisation for the prohibition of chemical weapons, OPCW। OPCW short form याद रखिएगा, the organisation for the prohibition of chemical weapons, ठीक है। इसका भी मुख्यालय आपका कहाँ पे पड़ता है? द हेग, नीदरलैंड में पड़ता है इसका भी मुख्यालय, ठीक है। तो यहां से आप ध्यान रख सकते हैं, द हेग में अभी तक तो आपको पता ही रहता था कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस पड़ता है, लेकिन ओपीसीडब्ल्यू का भी मुख्यालय आपका द हेग में ही पड़ता है।
नेक्स्ट बात करते हैं Food and Agriculture Organization FAO, ये कहाँ पे पड़ता है आपका? ये पड़ता है आपका रोम, इटली में पड़ता है, ठीक है। तो रोम आपको पता होगा इटली की राजधानी है, तो वहाँ पे आपके फूड और एग्रीकल्चर का जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका मुख्यालय है। मतलब जो भी खाने पीने से जुड़ी चीज़ें होंगी, एग्रीकल्चर से, किसानी से जुड़ी चीज़ें होंगी, उनका जो भी मुख्यालय वो कहाँ पे पड़ेगा? रोम में पड़ेगा। तो इस तरीके से भी आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय है लुसाने, स्विट्जरलैंड में। ये मैंने जो ओलंपिक वाली वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि जो जो चीज़ें आप ओलंपिक के लिए जान सकते हैं, एग्जाम में आ सकती हैं, उसमें भी मैंने बताया था कि इसका मुख्यालय कहाँ पड़ता है, लुसाने, स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट बात करते हैं World Wide Fund for Nature, जिसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के नाम से भी हम जानते हैं, World Wide Fund for Nature, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? Avenue du Mont Blanc, Switzerland में। तो मॉन्ट ब्लैंक तो आप सब लोग जानते ही होंगे, एवेन्यू डू इसको भी आप अपने में शामिल कर सकते हैं। तो मॉन्ट ब्लैंक में इसका मुख्यालय है किसका? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का, World Wide Fund for Nature. Next बात करें तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसे हम शॉर्ट में आईसीसी के नाम से जानते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? दुबई में पड़ता है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि आईसीसी में भारत की दखलंदाजी कुछ ज़्यादा ही होती है, तो सोचते हैं कि इसका मुख्यालय भी इंडिया में होगा, या तो दूसरा कंफ्यूज होते हैं कि इंग्लैंड में होगा इसका मुख्यालय, जबकि इसका मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है? दुबई में पड़ता है। The Federation Internationale de Football Association, जिसे शॉर्ट में हम फीफा के नाम से जानते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है? ये पड़ता है आपका ज्यूरिख, स्विट्जरलैंड में। जैसे हमने देखा था आईसीसी क्या है, जो क्रिकेट की कंट्रोलिंग बॉडी है, जो सारी चीज़ें देखती है, क्या नियम कानून बनाने हैं, और जो भी कंट्रोल वाला पार्ट होता है, कब क्या गेम आपको ऑर्गेनाइज कराना है, ये सारी चीज़ें आईसीसी में मैनेज होती हैं। तो उसी तरह फीफा आपकी क्या है, फुटबॉल के लिए कंट्रोलिंग बॉडी का काम करता है। तो इसका मुख्यालय कहाँ पे है? ज्यूरिख, स्विट्जरलैंड में। अगला देखते हैं क्या है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसे शॉर्ट में सब लोग नाटो के नाम से जानते होंगे और सब लोग इससे परिचित भी होंगे। अगर आपने इतिहास पढ़ा होगा, कोल्ड वॉर पढ़ा होगा, तो आप सब लोग जानते होंगे नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। इसका मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में इसका मुख्यालय पड़ता है नाटो का। नाटो के बारे में आप अधिक जानकारी जानना चाहते होंगे तो आप अपने इतिहास की किताब से पढ़ सकते हैं, वहां पे लिखा होगा। नेक्स्ट देखते हैं South Asian Association for Regional Cooperation, जिसे हम शॉर्ट में क्या जानते हैं, सार्क के नाम से जानते हैं। अभी हाल फिलहाल में मतलब 2016 में सार्क की बहुत सारी गतिविधियां हुई हैं पाकिस्तान में, इंडिया में, तो इससे रिलेटेड भी आपको उस तरह के जो करंट अफेयर वाले क्वेश्चन है वो बहुत सारे आएंगे एग्जाम में, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आप वहीं से पढ़ लीजिएगा जो सार्क से रिलेटेड चीज़ें हैं, तो वो सारी चीज़ें पढ़ के रखिएगा। दूसरा इससे आ सकता है कि इसका मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है सार्क का, तो वो पड़ता है आपका काठमांडू में, जो कि क्या है, नेपाल की राजधानी है, नेपाल में पड़ता है। तो ध्यान रखिएगा सार्क का मुख्यालय कहाँ पे है, काठमांडू, नेपाल में है।
नेक्स्ट देखते हैं क्या है, association of South East nation, जिसे हम आसियान के नाम से जानते हैं। तो आसियान का मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है? जकार्ता। जकार्ता कहाँ पे है? इंडोनेशिया में है। तो ध्यान रखिएगा, association for South East nation, ASEAN Hindi में कहते हैं, तो इसका मुख्यालय कहाँ पे है? जकार्ता, इंडोनेशिया में। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन, जिसे एपेक के नाम से जाना। ओपेक तो हमने देखा था, ऑयल कॉर्पोरेशन था। एपेक क्या है? एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन, जिसका मुख्यालय कहाँ पे है? सिंगापुर में। इसके आने की संभावना थोड़ा कम होती है, मतलब इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है जो एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे शामिल कर लिया है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? बीजिंग, चाइना में है। ये जैसे हमारा वर्ल्ड बैंक होता है, सारी दुनिया को लोन देने का काम करता है डेवलपमेंट के लिए, वैसे ही चाइना ने अपना कुछ एक नया बैंक खोला हुआ है जिसके नाम रखा हुआ है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। तो इसमें भी यही सारे काम किए जाएंगे, जो भी एशियन कंट्रीज हैं उनको लोन वगैरह देने का काम किया जाएगा। बेसिकली चाइना की स्ट्रेटजी के तहत ये बैंक खोला गया है। तो इसका मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है? बीजिंग में पड़ता है। ध्यान रखिएगा, इसे आप दूसरा जो एक बैंक है उससे कंफ्यूज मत होइएगा। दूसरा बैंक कौन सा है? दूसरा बैंक है न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसे ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है, ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक के नाम से भी जाना जाता है। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक दोनों ही अलग अलग बैंक हैं, दोनों के मुख्यालय अलग अलग हैं, दोनों की कार्यविधियां अलग अलग हैं। तो ध्यान रखिएगा कि दोनों को मिक्स नहीं करिएगा, ना तो दोनों को एक समझिएगा, ठीक है। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? शंघाई, चाइना में है। इसके प्रेसिडेंट कौन है? केवी कामत हैं, जो कि कहाँ से हैं? इंडिया से हैं। ये आपका बैंक खोला गया है जो भी ब्रिक्स के अंदर देश आते हैं, कौन कौन से? ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। ये पांच देशों ने मिलकर के बैंक खोला हुआ है डेवलपमेंट के लिए। सबकी इसमें हिस्सेदारी लगभग 20-20% की है, सबकी 20-20% की हिस्सेदारी है, कोई ज़्यादा नहीं है, कोई कम नहीं है। और वोटिंग राइट्स भी इसमें सबको 20-20% का मिला हुआ है। तो पहली बार ये बैंक खुला तो इसके मुख्यालय को लेकर के चाइना ने बाजी मारी थी और उसने इसका मुख्यालय शंघाई में स्थापित करवा लिया, चाइना में है। और इसका जो पहला समझ लीजिए ऑफिस है वो आपका जोहानसबर्ग साउथ अफ्रीका में खोला गया है। शायद ये हो सकता है ज़्यादा भी हो जाए आपके लिए इतनी डिटेल में इंफॉर्मेशन, लेकिन मैं बता दे रहा हूँ। तो इसके प्रेसिडेंट के बारे में ये है कि इसके जो प्रेसिडेंट होंगे वो हर बार आपके जो ब्रिक्स से के अंदर देश हैं उनमें से कोई ना कोई एक आपके रीजनल जो भी देश हैं उसमें से कोई ना कोई चुना जाएगा। तो इसमें सबसे पहले इंडिया की तरफ से केवी कामत को चुना गया है। इसमें एक वाइस प्रेसिडेंट का भी पद होता है जो भी आपके ब्रिक्स बैंक से ही कोई ना कोई होगा। अभी इस समय शायद चाइना के उसमें कोई वाइस प्रेसिडेंट है, नाम मुझे इतना याद नहीं है। तो ये आपका न्यू डेवलपमेंट बैंक है, वो आपका एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक है, दोनों ही अलग चीज़ें हैं।
नेक्स्ट बात करते हैं तो ये आपका देखिए फिर कंफ्यूजिंग क्या है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, जिसे आप शॉर्ट में एडीबी के नाम से जानते हैं। तो ये आपका एशियन डेवलपमेंट बैंक है। इसी बैंक से टक्कर लेने के लिए चाइना ने अपना पहला वाला बैंक खोला था। कौन सा? एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। क्यों? क्योंकि ये जो बैंक है इसमें जापान की जो दखलंदाजी है वो ज़्यादा है। मतलब क्यों? क्योंकि जापान का जो इसमें हिस्सा है वो सबसे ज़्यादा है। जापान की हिस्सेदारी लगभग इसमें 15.7% है और जापान के बाद जो अमेरिका की हिस्सेदारी है वो लगभग 15.6% इस दोनों का कुल मिला के हिस्सा है। ये आपका जापान का है और ये आपका यूएसए का हिस्सा है। तो जापान का इसमें शेयर होल्डिंग ज़्यादा है, इसलिए जापान की दखलंदाजी इसमें ज़्यादा होती है। तो इसी के लिए चाइना ने अपना खुद का बैंक खोला है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे पड़ता है एडीबी का? तो वो पड़ता है आपका मनीला, फिलीपींस में पड़ता है। तो यहाँ पे इसका भी काम क्या है कि जो भी एशियन देश हैं उनको सबको जो भी डेवलपमेंट के काम है उसमें सहायता प्रदान करना, इन्हीं सब चीज़ों के लिए खोले जाते हैं सारे बैंक। तो मनीला में इसका हेडक्वार्टर है जो कि फिलीपींस में पड़ता है। इसके प्रेसिडेंट को लेकर भी सवाल आए हुए हैं, कौन है इसके अभी के प्रेसिडेंट? ताकेहिको नकाओ इसके क्या है अभी के प्रेसिडेंट है, जिनकी फोटो यहाँ पे देखने को मिल रही है। अब प्रेसिडेंट से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, अगर ये वीडियो आप काफ़ी दिन बाद देख रहे हैं तो एक बार अपने आप को अपडेट जरूर कर लीजिएगा, कहीं उसके प्रेसिडेंट बदल तो नहीं गए हैं। मतलब ऐसा नहीं सोचिएगा कि जो प्रेसिडेंट बन गया वो हमेशा के लिए प्रेसिडेंट ही रहेगा, बदलते रहेंगे। हेडक्वार्टर्स बदलना थोड़ा मुश्किल काम होता है, अब बदलेगा तो बहुत हाईलाइट में होगी वो न्यूज़। हाँ, प्रेसिडेंट इसके बदल सकते हैं, तो आप इन चीज़ों को अपडेट कर लीजिएगा जब भी इस वीडियो को देखिएगा। तो अभी के लिए फ़िलहाल तो यही है, आगे पाँच छः महीने में आप देखते रहिए, कोई बदला तो नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं कौन क्या आता है, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन। मतलब जो भी आपके वायुयान से रिलेटेड जो भी आपके मुद्दे होते हैं, समस्याएं होती हैं, जो भी सुझाव होते हैं, उनसे रिलेटेड जो एक ऑर्गेनाइजेशन है वो कहाँ पे खुला हुआ है, वो है उसका मुख्यालय मॉन्ट्रियल कनाडा में पड़ता है। तो सिविल एविएशन मतलब जो वायु मार्ग है उससे जो रिलेटेड जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कहाँ पे पड़ता है, मॉन्ट्रियल कनाडा में। कनाडा में केवल और केवल एक ही और आपका ये मुख्यालय है जो आपका मेन है, जो पूछा जाता है कई बार एग्जाम में, वो है यही civil organise international civil aviation organisation. Next देखते हैं क्या है यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन, कहाँ पे है उसका हेडक्वार्टर, बर्न स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर पड़ता है। तो बर्न आपका शहर का नाम है जहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है United Nations University. United Nations की जो यूनिवर्सिटी है उस वो कहाँ पे है आपकी, टोक्यो जापान में है। तो अगर आपसे बात होती है इसको याद कैसे रखेंगे, तो आप ऐसे याद रख सकते हैं जापान के लोग बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं, तो वहीं पे ये यूनिवर्सिटी स्थापित की गई है टोक्यो जापान में। तो ऐसे आप ऐसे छोटे छोटे अपने कोई भी शॉर्टकट बना के इनको याद रख सकते हैं।
तो ये थे सारे आपके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और उनसे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपको इस वीडियो एक वीडियो के माध्यम से दे दी है। इस वीडियो को आप दो से तीन बार देखेंगे आपको 90% चीज़ें याद हो जाएंगी और एग्जाम में आप अच्छे से करके आएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करना ना भूलें, लाइक करके भी इस वीडियो को बताएं कि आपको वीडियो पसंद आया कि नहीं आया। और इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, जिससे मेरे द्वारा मिलने वाली सारी वीडियोस आपको मिलती रहे और आपकी जो प्रिपरेशन है वो भी और अच्छी होती रहे। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.